हेलो एन वेलकम दोस्तों के आर जी मेवार यूटूब चैनल पर आप सभी मित्रों का स्वागत हैं जैसा कि आप सभी को पता है कि राजस्तान सरकार राजस्तान के अंदर जो भी यूवा हैं उनके लिए भविश्च की जो राजस्तान बारवी लेवल की जो अग्जाम है उसके लिए CET की कंपल्सरी आपको पास होना जरूरी है अगर आप सेटी पास होंगे तब ही आप राजस्तान पुलीस वर्ण रखसक जो बारवी लेवल की जो एक्जाम होते हैं कंपीडिशन की जो वेकेंसी कुल थी है उसका आपको उसके लिए आपको सीटी प आप नहीं बर्टाये तो उसको अंतिम मोगा दिया गया है आप इस सकते हो कि आपको अभी नोटी साएं जैड़ा तरीका नोटीस में आप देख सकते हो वी लास्ट सीटी ने करते हो तो आप शिब्डी तीक फॉर्म नहीं परते हो तो आप वविश्य में बारवी लेवल की जो भी वेकेंसी खुलती है उसमें भी फोर्म नहीं भर पाऊगे तो आपको CET का फोर्म बढ़ना जुरूरी है अगर आप किसी भी कमपेडिशन एक्जाम की तैयारी कर रहे हो तो राजस्तान स्टेट लेवल की जो भी वेकेंसी खुलती है उसमें बारवी लेवल की जो भी पोस्ट जो आती है रिजसर वन पाल वन रखसक सची पड़वारी जो भी वेकेंसी आती है उसके लिए आपको सीटी का पास होना अब भविश्च में जुरूरी है अगर आप सीटी पास होगे तब ही आप उस प्रिक्सा में शामिल हो पाऊगे तो अंतिव मोका हैं साथ दिन और बढ़ा दिये गए हैं साथ दिन का इंजार ना करें आप एक दो दिन में ही अपना आवेदन कर लें जिस किसीने भी आवेदन नहीं किया है